हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush और इस वीडियो में बात करेंगे SIGNATURE ग्लोबल के बारे में। तो आज SIGNATURE ग्लोबल जो आईपीओ था वो लिस्ट हो गया है और आज जो लिस्टिंग हुई वो अपने आप में काफ़ी शानदार थी और उसके बाद भी एक अच्छा खासा मूव देखने को मिला SIGNATURE ग्लोबल का। तो इसी बारे में हम समझेंगे कि क्या यहाँ से और ऊपर जाने के चांसेस हैं, क्या पाँच सौ रुपये का लक्ष्य आपको SIGNATURE ग्लोबल में जल्द देखने को मिल सकता है। इन सब बातों के ऊपर हम इस वीडियो में बात करेंगे। 28 सितंबर यानी कल का क्या एनालिसिस हो सकता है, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। उससे पहले दोस्तों, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, आज SIGNATURE ग्लोबल की लिस्टिंग 15.5% के प्रीमियम पर होती है और ये जो लिस्टिंग थी वो अनडाउटेडली थोड़ी सी अबव एक्सपेक्टेशंस हम कह सकते हैं, बिकॉज ग्रे मार्केट दर्शा रहा था कि बारह पंद्रह, बारह परसेंट के आसपास ऊपर लिस्ट होगा, लेकिन 15% से ज़्यादा ऊपर लिस्टिंग होती है तो एक स्ट्रॉन्ग डेब्यूट हम कह सकते हैं। डिसेंट ज़रूर कहा गया है, लेकिन मैं आपको ये कहूँगा कि जब देखिए पैसा बहुत ज़्यादा निकल के नहीं आया वो आईपीओ में, दूसरी बात वो नहीं, ये भी है कि देखिए उतना कुछ खास एक्सपेक्टेशंस नहीं थी, बट उसके बावजूद भी देखिए जब लिस्टिंग अच्छी हो जाती है एंड उसके बाद भी ऐसा नहीं कि देखिए स्टॉक में कोई गिरावट देखने को मिली है। फोर फोर्टी फाइव रुपीज़ के प्राइस पे जब स्टॉक लिस्ट हुआ है तो आई थिंक सबसे अच्छी बात क्या है कि इसके अंदर ऐसा भी नहीं था कि अगर आपने लगाए तो आपको अलॉटमेंट नहीं मिला। ज़रूर देखिए रिटेल तब भी सब्सक्राइब हुआ था सात आठ गुना, बट ये था कि थोड़ी बहुत एप्लीकेशन लगाने पे डेफिनेटली आपको अलॉटमेंट भी मिल जाता। और पंद्रह परसेंट भी देखिए क्या कम होते हैं क्या, एक दिन में पंद्रह परसेंट काफ़ी ज़्यादा होते हैं। और अनडाउटेडली इन्वेस्टर्स ने यहाँ पर पैसा बना भी लिया, जिन लोगों के अलॉटमेंट लगा था पैसा जो है वो साफ-साफ बनता हुआ नजर आया है, इसमें भी कोई दोहराए नहीं है। बट अच्छी बात यह है कि उसके बाद भी स्टॉक ऊपर गया और लग भी रहा है कि और ऊपर जा भी सकता है। इसी के बारे में देखिए मेजरली हम बात करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर, राइट फ्रेंड। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट बात SIGNATURE ग्लोबल को, को लेकर ये ही है कि आप ये एक बहुत बड़ी रियल एस्टेट डेवलपमेंट मतलब रियल एस्टेट कंपनी है और largest real estate developer company है ये इन द एनसीआर रीजन यानी दिल्ली में, और अफोर्डेबल और lower mid segment housing company provide करती है in terms of the total unit supplied between 2020 and 2023, March 31 2023। So इनके पास ऑलमोस्ट 19% का मार्केट शेयर है। देखिए एक बात साफ थी, इस आईपीओ के अंदर पैसा लगाने के लिए भी अ, जो भी बातें आ रही थी वो एक बात साफ थी कि वो क्या होने वाला है कि अगर आपको लगाना है तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से लगाइए। जितना आपका व्यू अगर लॉन्ग टर्म का अच्छा होगा उतना बढ़िया है इस कंपनी को लेकर। देखिए कंपनी अभी भी घाटे में, कंपनी अभी भी आपको लॉस मेकिंग ही देखने को मिलेगी, ऐसा नहीं है कि कंपनी मुनाफा रिपोर्ट कर रही है। लेकिन अच्छी बात इस कंपनी के पास यही है, जो सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है मेरे हिसाब से वो ये है कि दोस्तों इनके पास सबसे अच्छी बात है कि order book, order book in the sense यही कि इनके पास, अ, काफ़ी ज़्यादा अभी भी देखिए, अ, जो बेसिकली इनको डिलीवर करना है, जो भी हाउसिंग है वो डिलीवर करना है, तो वो हम कह सकते हैं कि इनके पास काफ़ी बढ़िया है। और आई थिंक ये एक सबसे प्लस पॉइंट इनको लेकर चलता है। और कंपनी का खुद मैनेजमेंट भी कहता है कि जो अगले दो से तीन साल है, राइट, अगले दो से जो तीन साल है इनके वो काफ़ी बढ़िया रहने वाले, बिकॉज कंपनी के पास ऑलरेडी इतना कुछ काम है कि कंपनी बहुत बढ़िया करेगी। और कंपनी का फोकस भी अभी ज़्यादातर रियल इस्टेट में रहने वाला है, बिकॉज बहुत सारी कंपनीज होती है जो देखिए अलग अलग वेंचर्स ट्राई करने की कोशिश करती है, बट कंपनी ने कहा है कि इसी के अंदर इतनी ज़्यादा ग्रोथ की कैपेसिटी है कि यहाँ से ग्रो कंपनी करेगी। तो मेजरली मैं मान के चलता हूँ कि जिन लोगों ने भी इस आईपीओ के अंदर पैसा लगाया था उन लोगों ने ये सोच लिया था कि अगर अच्छा मतलब लिस्टिंग हो गया तब तो ठीक है, बट अगर नुकसान में भी होगा तो हम इसको रखने को तैयार है, राइट। तो मैं मेजरली वही मान के चलता हूँ कि वो उन्होंने ही पैसा लगाया है। तो उन्होंने किस बेसिस पे लगाया, यही है कि अगर आपका व्यू लंबा था, अगले दो से तीन साल का था, कि यहाँ से मेरा व्यू दो से तीन साल का है और दो से तीन साल के अंदर ये अच्छा खासा पैसा बना के दे सकता है, इस तरह की, की मैनेजमेंट की कमेंट्री है। देखिए बहुत असर पड़ा है मेरे को लगता है मैनेजमेंट की कमेंट्री का, बिकॉज ऊपर लिस्ट होने का बड़ा कारण था कंपनी का मैनेजमेंट जो काफ़ी पॉजिटिव नज़र आया, वहाँ पर कोई भी ऐसी प्रॉब्लम नज़र नहीं आई। कंपनी ज़रूर अभी लॉस में है, बट कंपनी के पास जो बेसिकली हम कह सकते हैं इन्वेस्टमेंट है, जो इन्वेंट्री है, वो काफ़ी बढ़िया है। इन्वेंट्री इन द सेंस ये कि हाँ इनके पास देखिए काफ़ी सारे अभी भी इनको जो होम्स है वो डिलीवर करने हैं और काफ़ी इनके पास पाइपलाइन है उसकी, उसका कोई प्रॉब्लम इनको नहीं है। तो आई थिंक ये एक सबसे बड़ा रीज मेरे पास मेरे हिसाब से रीज़न है कि इस आईपीओ ने एक अच्छी दमदार लिस्टिंग दी, अबव एक्सपेक्टेशंस लिस्टिंग दी। ये एक सबसे बड़ा कारण मैं आपको ज़रूर कह सकता हूँ। दूसरी बात जैसे आपको मैंने बताया कि देखिए इनका नाम चलता है, राइट, इनका स्ट्रॉन्ग ब्रांड रिकॉग्नाइजेशन है, इनके पास लार्ज लैंड बैंक है और वेल पोजीशनड है कि यहाँ से बेनिफिट होगा इनको ग्रोइंग डिमांड का फॉर द अफोर्डेबल हाउसिंग. हाल फिलहाल में दोस्तों ये भी खबर निकल के आई थी कि गवर्नमेंट भी कुछ नए प्लान्स लेके आने वाली कि किस तरीके से सब्सिडाइज कराया जाए, जो भी देखिए घर लेने के इच्छुक है उनको सब्सिडी सरकार के द्वारा भी दी जा सकती है। ये भी दोस्तों खबर निकल के आई थी। तो आई थिंक मेरे हिसाब से गवर्नमेंट का भी फोकस है और आपको पता ही है कि देखिए चुनाव भी आने वाले हैं, राइट, इलेक्शंस भी आने वाले हैं और हमेशा आपको पता है कि जब भी देखिए इलेक्शंस आते हैं तो ऐसी ऐसी चीज़ों का और अनाउंसमेंट होता है, सब्सिडीज़ का बहुत ज़्यादा अनाउंसमेंट होता है। और आई थिंक हाउसिंग के ऊपर भी, बिकॉज याद रखिए भारत के अंदर घर लेना भी अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है, ये हर लोग मानते हैं, राइट। तो इसीलिए गवर्नमेंट भी इसको प्रमोट करती है और गवर्नमेंट भी देखिए ऐसे इनिशिएटिव्स के अंदर अनडाउटेडली बहुत ज़्यादा बढ़ चढ़ के हिस्सा लेती है ताकि देखिए अनडाउटेडली एक तो वोट बने, दूसरी बात ये भी है कि देखिए घर होता है तो अपने आप में एक मेजर जो हम कह सकते हैं आ, आ, हमारे इंडिया की तो अनडाउटेडली मेंटालिटी यही है कि एक मेजर उनको प्रॉब्लम ख़त्म होती हुई देखने को मिलती है, बिकॉज अपना घर ही अपना घर होता है, इसमें कोई दोहराए नहीं है। बट अगेन जो बात बताने वाली है कि जब दोस्तों गवर्नमेंट का भी साथ रहता है, जब गवर्नमेंट भी फोकस करती है कि किस तरीके से सब्सिडी दी जाए ताकि जो आम जन है, जो मिडिल क्लास है, वो भी घर ले सके। और आई थिंक अनडाउटेडली यही एक सबसे बड़ा फैक्टर है जो आई थिंक इन कंपनीज़ को सबसे बढ़िया रोल प्ले करता है। जैसे कि इस गवर्नमेंट का भी जो SIGNATURE ग्लोबल है उन्होंने भी देखिए हरियाणा गवर्नमेंट के साथ काफ़ी साल तक टाई अप भी करके रखा था और अपने आप में देखिए उनसे बेनिफिट भी मिल रहा था। तो मेजरली देखिए मैं जो आपको मैं बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि इनका फोकस इसी ज़्यादा, इसी पैरामीटर पे सबसे ज़्यादा रहता है। अब अगर आज स्टॉक की प्राइस आप देखेंगे तो आज जो स्टॉक की क्लोजिंग आई है वो आई है 458.55 पे। 73.55 रुपीज़ दोस्तों स्टॉक ऊपर बंद हुआ है, ऑलमोस्ट 19% से ज़्यादा की तेज़ी हमको देखने को मिली। बल्कि आज जो दिन का हाई था वो ऑलमोस्ट 474 रुपीज़ का था। इसका मतलब ये है कि साफ-साफ जो तेज़ी थी वो काफ़ी बढ़िया बनती हुई नजर आई थी और एक समय पे 20% से भी ऊपर इसका मुनाफा देखने को मिल रहा था, राइट। तो बात बताने वाली यही है कि ये हुआ है कि आज दोस्तों सेलिंग प्रेशर नहीं आया। देखिए बहुत बार क्या होता है ना, लिस्टिंग के बाद सेलिंग प्रेशर देखने को मिल जाता है। बहुत बार क्या होता है कि लिस्टिंग होती है उसके बाद इन्वेस्टर्स बेचने निकल जाते हैं, उसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। लेकिन आज हुआ क्या है, उल्टा ऑपोजिट हुआ है, बाइंग आई है। लोगों ने यहाँ पर अभी भी शेयर्स रखे हैं अपने पास, जो मुझे लग रहा है, बिकॉज आज की अगर वॉल्यूम की मैं बात करता हूँ तो डेफिनेटली वॉल्यूम काफ़ी बढ़िया है, इसमें कोई दोहराई नहीं है कि वॉल्यूम कम नहीं है। पूरी one lakh forty three thousand forty sorry one crore forty three lakh forty eight thousand six hundred and twelve की वॉल्यूम देखने को मिली है। नहीं, वॉल्यूम तो अच्छी है, बट स्टिल हो सकता है कि यहाँ पर कोई बड़े फंड्स की तरफ से भी जो है वो बाइंग की गई है। अभी सारे नाम निकल के नहीं आए, बट हो सकता है कि यहाँ पर फंड की तरफ से भी बाय बाइंग की गई हो, जो आई थिंक और पॉजिटिव मोमेंटम क्रिएट कर सकती है। लेकिन अपने आप में एक क्वेश्चन आप सबके दिमाग में होगा कि क्या इन लेवल्स पर जिन लोगों को नहीं मिला उनको बाइंग करना चाहिए? चाहे तो आप वेट कर सकते हैं, मैं आपको ये कहूँगा कि चाहे तो आप वेट कर सकते हैं। देखिए कंपनी के प्रॉफिट में आने की संभावना हाल फिलहाल में कुछ भी नहीं है और खुद कंपनी को बताए, बट ये कि कितना लॉस कम करेंगे और कितना रेवेन्यू बढ़ाएँगे उसके ऊपर कंपनी का फोकस रहने वाला है। आई थिंक ये एक सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट, जब भी नंबर्स निकल के आए तो कंपनी के ऊपर आपको ध्यान देना है, जिनके पास ऑलरेडी है। जिनके पास नहीं है चाहे तो आप वेट कर सकते हैं थोड़ा बहुत कि थोड़ा बहुत नीचे आ जाए उसके बाद बाइंग करें, बट याद रखें पैसा डालते तो आपको जो व्यू है वो थोड़ा सा लॉन्गर टाइम का लेना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि शॉर्ट टाइम में इसमें पैसा बन जाएगा या फिर शॉर्ट टाइम में बिल्कुल पोजीशन क्लियर हो जाएगी, नहीं, आपको समय देना पड़ेगा। जैसे जैसे देखिए परफॉर्मेंस कंपनी की सुधरती जाएगी, ये स्टॉक भी उतना बढ़िया करता जाएगा, मेरा ये मानना है। मुझे लगता है कि देखिए कल के दिन देखना ही है कि फोर सेवेंटी फाइव के ऊपर ये निकल पाता है कि नहीं निकल पाता है, कल काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा देखना। बाकी ये है कि हाँ अभी साढ़े चार सौ रुपये के ऊपर जब तक कायम है बढ़िया है, कोई प्रॉब्लम एज सच देखने को नहीं मिलेगी। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही था, होपफुली आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा। Thank you friends for watching this video.